अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope all of you are doing well. So इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे The Piece of String by Guy de Maupassant और इसकी समरी, इसका anaylysis और कुछ अंडरलाइन themes को भी डिस्कस करेंगे। So let's begin with the discussion. तो सबसे पहले हम इसकी समरी डिस्कस करते हैं। सो ये जो स्टोरी है ये सेट होती है, इसकी जो प्लेस है जहाँ पर ये हुई है ये बेसिकली स्मॉल नॉर्मन विलेज के अंदर होती है जो कि फ्रांस के अंदर है। और जो स्टोरी है ये फोकस करती है एक प्रोटैगनिस्ट के इर्द गिर्द जो घूम रही है जिनका नाम है मैथ्री हॉचिकॉर्न, ठीक है, जो कि एक बेसिकली एक गरीब किसान होते हैं, ठीक है, और उनको एक स्कैंडल के अंदर फंसा दिया जाता है, ठीक है, और इनको एक्यूज़ किया जाता है कि उन्होंने पॉकेट बुक एक जो है वो चोरी कर ली है, ठीक है, जबकि ऐसा नहीं होता। और ये एक मार्केट से गुजर रहे होते हैं, ये देखते हैं कि एक पीस ऑफ स्ट्रिंग जो है वो गिरी हुई है मार्केट के अंदर, तो ये उसको उठा लेते हैं। जब ये उठा रहे होते हैं तो इनको एक इनका एनिमी जो है मिस्टर मैलंडेन वो देखते हैं कि इसने ये चीज़ उठाई है, जो कि एक बेसिकली लोकल हार्नेस मेकर है, ठीक है। हॉचिकॉर्न जो है वो क्या करते हैं, फटाफट से अपनी पीस ऑफ स्ट्रिंग को अपनी पॉकेट के अंदर छुपा लेते हैं और आगे चले जाते हैं मार्केट में। और मिस्टर मैलंडेन को पता होता है कि इन्होंने ही पॉकेट बुक छुपाई है, क्योंकि पीस ऑफ स्ट्रिंग के करीब ही पॉकेट बुक भी गिरी हुई होती है, ठीक है। जो और जो टाउन का कैरियर होता है वो ये अनाउंस करता है कि जो पॉकेट बुक है वो पाँच हज़ार सॉरी पाँच सौ की फ्रैंक्स की है, ठीक है, फ्रैंक एक करेंसी है, वो जो है वो गुम गई है और वो किसकी है, मिस्टर हॉलबर्ग की, ठीक है। तो बेसिकली वो अनाउंस कर देते हैं कि ये गुम चुकी है और मिस्टर मैलनडाइन जो है वो बेसिकली इल्ज़ाम लगाते हैं कि हॉचिकॉर्न ने ही ये ली है, ठीक है, हालांकि ऐसा नहीं होता। फिर उसके बाद हॉचिकॉर्न जो हैं वो बेसिकली एक्यूज्ड होते हैं, उनको कहा जाता है कि उन्होंने ही लिया, लेकिन वो एक्यूजेशन जो है वो डिनाई करते रहते हैं कि मैंने नहीं चुराई है, ठीक है। That he found only a piece of string and not a pocket book. उन्होंने कहा कि मैं पीस ऑफ स्ट्रिंग से उठाई है, मैंने पॉकेट बुक नहीं उठाई। No one believes him and he searched but no pocket book or large sum of money is found on him, ठीक है, कुछ भी उनके पास से नहीं मिलता, सिर्फ पीस ऑफ स्ट्रिंग ही मिलती है, ठीक है, कोई भी उनके ऊपर बिलीव नहीं कर रहा होता, लेकिन फिर भी उनसे सिर्फ पीस ऑफ स्ट्रिंग ही मिलती है और ना ही वो इतने सारे पैसे मिलते हैं। वो अपने विलेज वापस जाते हैं, वहाँ पर भी अपना क्लियर करने की कोशिश करते हैं अपना नाम को, लेकिन कोई भी उनको नहीं सुनता सुनता और सब यही कहते हैं कि उन्होंने ही चोरी की है, वही चोर हैं। वो आ, उसी मार्केट वापस जाते हैं, वहाँ पर भी मार्केट के लोग उनको बुरा भला कहते हैं, ठीक है, वो वापस आ जाते हैं और ऐसे ऐसी एज अ रिजल्ट उसके बाद क्या होता है कि वो बीमार पड़ जाते हैं और बेड से लग जाते हैं, ठीक है, और वो एक फ्रेज़ को बार बार जो है रिपीट करने लगते हैं जब वो मौत के मुंह पर जो लेटे हुए होते हैं, मौत के मुंह में जाने लगे होते हैं, या फिर वो बिल्कुल अलील हो चुके होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, तब वो ये बोलते रहते हैं लिटिल बिट ऑफ स्ट्रिंग, मतलब सिर्फ मैंने छोटा सा टुकड़ा उठाया था। और ऐसे एंड होती है स्टोरी कि हॉचिकॉर्न जो है वो अकेले ही मर जाते हैं और उनकी जो पूरी कम्युनिटी है वो उनको बुरा भला कहती रहती है और गलत ही समझती रहती है। और इस पूरी जो थीम है स्टोरी की वो रिवॉल्व करती है injustice of reputation, prejudice and how one's past action and reputation can shape how others perceive them. तो बेसिकली कैसे ये जो पूरी स्टोरी है वो इर्द गिर्द घूम रही है कि जब आप अपना नाम सही करने की कोशिश करते हैं उस सोसाइटी में जाकर, वही वहाँ के लोग ये आपको नहीं समझते, आपके साथ नाइंसाफ़ी करते हैं, वही जो आपके अपने लोग आप जिनको समझ रहे होते हैं कि ये आपको सही समझेंगे, वो भी गलत समझने लगते हैं, ठीक है। और एक छोटी सी गलती से कि अगर उन्होंने पीस ऑफ स्ट्रिंग उठाई थी, उसको आपको इतनी बड़ी सज़ा दे देते हैं कि आपकी मौत वाक़ हो जाती है। So that's all about the story of this, um, summary of this story and, uh, some underlying themes. If you have any queries, you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. Thank you so much for watching.